सो, आज हमारा जो टॉपिक ऑफ डिस्कशन है that is raajyakshama. Text book में देखा जाए तो ये जो चैप्टर्स है इसके काफी वेटेज है। इसके बारे में जब भी हम डिस्कस करते हैं तो काफी चीजें दिमाग में आती है कि Tuberculosis का treatment हो सकता है। Tuberculosis में थ्री सिम्टम्स Tuberculosis होते हैं, सेवन सिम्टम्स हो सकते हैं, इलेवन सिम्टम्स हो सकते हैं, तो ऐसे डिस्क्रिप्शन मिलता है। ऑल इन ऑल जो raajyakshama व्याधि है, यानी कि वो जो चैप्टर एंटिटी एकदम अलग लिखा गया है, आप देखोगे तो उसके अंदर आने वाले जितने सिम्टम्स है वो ज्यादा करके काश, श्वास, प्रतिशया, तमक श्वास, ये सब में तो आते ही है। लेकिन जो सबसे बड़ा बेनिफिट है, यानी कि जो सबसे एकदम यूनिक कैरेक्टरिस्टिक है, वो है raajyakshama की संप्राप्ति। यानी कि अगर इसको सिंपल भाषा में कहूँ तो थोड़ा सा Ayurvedic पर्सपेक्टिव तो हमको समझना ही पड़ता है कि Ayurveda के अंदर जब भी हम लोग raajyakshama पढ़ते हैं तो इसका डिफरेंशिएशन क्या है और इसका मतलब क्या है और इसको हम किस तरह से ले सकते हैं। तो इसका और, और हम लोग बहुत ज्यादा टेक्स्ट में नहीं जाएंगे, क्वेश्चन आपकी तरफ से जो रहेगा हम डिस्कस करेंगे। बट हमारा एक जो आज का लेक्चर एट द एंड खत्म होने के पहले ऐसा हमारा मोटिव होगा कि हमारे पास अगर आज कोई Tuberculosis का पेशेंट आता है आपके पास, वो बोलता है कि मुझे डॉक्टर साहब Ayurvedic में T B का treatment चालू करना है, या मुझे T B ऑलरेडी है और मैं क्या Ayurveda में क्या कर सकता हूँ, या दूसरा कि मुझे Tuberculosis का मैं मेडिसिन ले रहा हूँ लेकिन मेरे सिम्टम्स का भी बढ़ते जा रहे हैं। तो ये सब चीजें, यानी कि आप ऐसा समझ लीजिए कि Tuberculosis के पेशेंट Ayurveda में आते हैं। थोड़ा अवेयरनेस की जरूरत है, थोड़ा मार्केटिंग की जरूरत है, बट एज यूजुअल मेरे पास three to four patient per year आते हैं। ऑफकोर्स फ्रीक्वेंसी थोड़ी कम है, रीजन है कि मैं इस चीज को उतना ज्यादा पब्लिसाइज नहीं करता, बट स्टिल हमारे पास पेशेंट आते हैं। एंड ये सब पेशेंट का एक्सपीरियंस से हमने क्या सीखा, यानी कि, और ऐसा नहीं है कि आज जो मैं डिस्कशन करने वाला वो खाली एक मेरा पर्सपेक्टिव है। जितने सारे वैद्य है, यानी कि थ्रू आउट द इंडिया जो इवन ऑनलाइन भी प्रैक्टिस करते हैं, ऑफलाइन भी प्रैक्टिस कर रहे थे, मैं एक ट्रेंड ढूंढने की कोशिश कर रहा था, मैं एक देखने की कोशिश कर रहा था कि आज के जो Ayurvedic प्रैक्टिशनर है वो इस disease को किस तरह से लेते हैं। क्योंकि आप जब इंटरनेट पे सर्च, सर्च करोगे तो आपको ये देखने मिलेगा कि पहली बात नासिक को छोड़ के कोई भी ऐसा स्पेसिफिक Tuberculosis सेंटर इंडिया में नहीं है, होगा तो भी उतना लाइमलाइट में नहीं आया है। और दूसरा जो है भी उसको लेके काफी कंट्रोवर्सी है, कहीं कहीं हम फंस जाते हैं, कहीं कहीं नहीं फंस जाते। तो मैं वो पॉइंट पहले डिस्कस करना चाहता हूँ कि Tuberculosis treatment करते समय पहली बात आपको मॉडर्न मेडिसिन के बारे में थोड़ी सी अच्छी नॉलेज होनी ही चाहिए, इसके ऊपर कोई डाउट नहीं है। कब रिफैम्पिसिन साइड इफेक्ट करता है, कितने महीने तक करता है, क्या सिम्टम कर सकता है, वो बंद करेंगे कि नहीं, हम बंद कर सकते हैं कि नहीं, ये सब चीज के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं। इसलिए Ayurveda स्टार्ट करने के पहले जो पहला स्लाइड है उसके ऊपर मैं सोचता हूँ कि आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए। सबसे पहली बात जो मेरा पहला मानना है कि you should know in detail about tuberculosis, यानी कि आपका नॉर्मल यानी कि जो सिंपल tuberculosis है जिसको हम लोग जो फर्स्ट लाइन ड्रग tuberculosis कहते हैं, या हम सेकेंडरी tuberculosis करते हैं, हम टर्जरी tuberculosis कहते हैं, हम लोग एक्सट्रीम ड्रग रेजिस्टेंट tuberculosis कहते हैं। एक बात मैंने जो अपने पर्सनल में नोटिस की है कि Ayurvedic थेरेपी हर एक जो है आपके tuberculosis पेशेंट पे काम करता है। इनफैक्ट मेरा ऐसा इन शॉर्ट एक लाइन में ऐसा सेंटेंस होगा कि tuberculosis के अंदर Ayurveda treatment एक्सीलेंट काम करता है, एक्सीलेंट, मतलब आप बिलीव नहीं कर सकते। अब प्रॉब्लम जो है वो ये है कि क्या Ayurveda को स्पेशली यानी कि पेशेंट को ऐसा बोला जा सकता है क्या कि ट्वेंटी मतलब 2022 में कि Ayurvedic से ही tuberculosis ठीक होगा? तो मेरा पर्सनल जो मत है वो होगा नहीं। बहुत सारे लोग का ऐसा मानना है कि नहीं, हमने tuberculosis को अकेले हैंडल कर लिया है, बट क्वेरी है, यानी कि किसी के पास एकदम ठोस सबूत नहीं है, प्रमाण नहीं है। तो मेरा क्या पर्सनल एक्सपीरियंस होगा इसके पहले कि आप tuberculosis को Ayurveda में treatment करो। First, don't stop DOT therapy, यानी कि जो भी एकेटी चालू है, जो भी उनको डॉट थेरेपी चालू है, भले वो प्राइमरी tuberculosis को हो या रेजिस्टेंट tuberculosis के लिए हो, never stop that therapy. Reason मैं बताता हूँ। देखो, आप स्टॉप करोगे और जो सिम्टम्स है वो ऑन एंड ऑफ होते रहता है। आपको खुद पता है कि ये disease काफी स्लो प्रोग्रेसिंग है, स्लो होने वाली है, treatment भी बहुत स्लो एक्टिंग करती है, अपने treatment कुछ फास्ट एक्ट करते हैं, स्टिल जो रेजिस्टेंस है, जो मैं हर बार बात करता हूँ tuberculosis बेसिलाई के बारे में कि बहुत स्लो रिस्पॉन्डिंग है। और Ayurveda के अंदर हम बेसिलाई से ज्यादा ये देखने की कोशिश करते हैं tuberculosis पेशेंट के कि पेशेंट की जो सिम्टम्स है वो काफी हद तक कंट्रोल में रहे। तो इसलिए आ, मेरा ऐसा मानना रहेगा कि डॉट थेरेपी आप बंद करोगे, कोई ना कोई पेशेंट का अगर वो सेकेंड ओपिनियन लिया तो पेशेंट एक तो चला तो जाता ही है, प्लस आपका नाम भी खराब होता है कि वो डॉक्टर को इतना नॉलेज नहीं है कि डॉट्स बंद कर दिया। तो हमने ये बहुत सारे वैद्यों का देखा भी है कि वो डॉट थेरेपी बंद करते हैं। तो मे बी आप रिमोट एरिया पे हो तो आपका कोई सुन मिलेगा, बट अर्बन एरिया में डॉट थेरेपी बंद करके स्पेसिफिकली Ayurvedic थेरेपी चालू करना थोड़ा सा ज्यादा ही मतलब हार्श डिसीजन है। तो पहला इंपॉर्टेंट कि डॉट थेरेपी स्टार्ट मतलब बिल्कुल भी स्टॉप नहीं कर रहा है। दूसरा कि डॉट थेरेपी Ayurveda के साथ आप स्टार्ट कर सकते हैं। देखो आ, मैंने जहां तक पर्सनली इतने सारे लोगों का जो आ, ट्रीट किया है, एक हमने चीज देखा है, वो जो नोटिस किया है कि डॉट थेरेपी चालू होने के बाद जो सेक्टर्स है या जो डॉक्टर्स है उनको उतना लेना देना नहीं होता है कि एक्स वाई जेड सिम्टम क्या है, सिम्टोमेटिक मेडिसिन देते रहते हैं। और अगर हम हाफ एन आवर या वन आवर का डिफरेंस रखें उनके मेडिसिन डॉट थेरेपी में और अपने मेडिसिन पे, तो कोई भी ड्रग इंटरेक्शन नहीं होता। मतलब एटलीस्ट अब तक तो मैंने कोई ड्रग इंटरेक्शन नहीं देखा है। तो अगर ये बहुत सारे लोगों को मन में डाउट है कि क्या Ayurveda मेडिसिन स्टार्ट होने के बाद मॉडर्न एलोपैथी के मेडिसिन इंटरेक्ट करेंगे, तो इंटरेक्शन से कोई साइड इफेक्ट तो नहीं होता। बट ये है कि कुछ कुछ Ayurvedic मेडिसिन है जो मॉडर्न मेडिसिन के एब्जॉर्प्शन को काफी कम करते हैं, इसलिए हम हमेशा ये डिफरेंस रखते हैं, बट आप स्टार्ट कर सकते हो। Ayurveda during DOT therapy, yes. Ayurveda post DOT therapy must important, ताकि रिकरेंट ना हो, रिकवरी ज्यादा हो, सिम्टम कम हो। दूसरा इंपॉर्टेंट कि क्या Ayurveda खाली ये सब में काम करता है, तो आपके पास डॉट थेरेपी के कारण साइड इफेक्ट के कारण भी पेशेंट आते हैं। यानी ये जो पांच पॉइंट है, ये पांच पॉइंट पेशेंट लेके Ayurveda के पास आता है। पहला तो पूछता है कि डॉट थेरेपी, और वो डॉट थेरेपी देखो नॉर्मली क्यों बंद करता है, क्योंकि उसके साइड इफेक्ट से बहुत इरिटेट हो जाता है। वो साइड इफेक्ट इतने ज्यादा होते, इतनी सीवियर होते, इतनी सीवियर हेपेटाइटिस होते हैं, कॉन्स्टिपेशन जैसा होता है, या मे बी किसी को लिथार्जी वगैरह ज्यादा होता है, बॉडी एक ज्यादा होता है, तो Ayurveda के पास यही सोच के आता है कि इनके पास जाऊंगा तो सब्स्टिट्यूट मिलेगा। ऑफकोर्स उसमें थोड़ा सा पेशेंट की कंसल्टिंग करनी पड़ती है कि ऑफकोर्स आप तुरंत डॉट थेरेपी नहीं स्टार्ट कर पाते, बट Ayurveda ड्रग बहुत सारे ऐसे हैं कि जो आपके सिम्टम्स को हेल्प करेगा एंड हंड्रेड परसेंट वो सिम्टम्स हेल्प होती है। तो इंडिविजुअली कभी फिर से बात करते हैं, but I think so before starting Ayurveda ये पांच पॉइंट आप याद रखिए, फिर आप हाथ डालिए कि आपको सच में Tuberculosis पेशेंट को जो है ट्रीट करना है कि नहीं। अब रही बात हम अगर डिस्कशन करने का।